क्या आप प्रेग्नेंट हैं और constipation से बहुत परेशान हैं? तो आइए वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना, क्योंकि आज मैं आपको कुछ ऐसी फाइव Tips बताने जा रही हूँ जिससे आपकी constipation छू मंतर करके दूर हो जाएगी। वीडियो को पूरी देखना क्योंकि थर्ड पॉइंट जो है वो बहुत ज़रूरी है और फिफ्थ पॉइंट तो आप बिल्कुल ही नहीं मिस कर सकते हो। Hello everyone, hope you all doing well. तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहले मैं आपको इस वीडियो में बताती हूँ कि constipation प्रेगनेंसी में होती क्यों है, उसके बाद मैं आपको कुछ ऐसे Tips दूंगी जिससे आप अपनी प्रेगनेंसी की जो constipation है उसको दूर कर सकते हो। तो प्रेगनेंसी में एक प्रोजेस्टेरोन हार्मोन होता है हमारी बॉडी में, जिसका जो लेवल है वो बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, जिसकी वजह से जो हमारी आंतड़ियों की जो मूवमेंट है वो बहुत ज़्यादा स्लो हो जाती है। तो जब भी कोई भी हम खाना खाते हैं तो वो बहुत स्लोली स्लोली हमारी बॉडी में, हमारी आंतड़ियों में मूव करके हमारे जो स्टमक में वो जाता है, और स्टमक को भी एम्प्टी होने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि जो मूवमेंट है हमारी आंतड़ियों की वो बहुत ज़्यादा स्लो हो चुकी होती है। तो इसकी वजह से जो हमारा पेट है वो बहुत ही ज़्यादा डिस्कम्फर्ट हो जाता है, बहुत ही अपसेट हो जाता है और हमें constipation की जो है प्रेगनेंसी में प्रॉब्लम हो जाती है। अब जो नेचर है वो भी ये चाहता है कि हमारी बॉडी में जो खाना है वो काफ़ी लंबे समय तक पड़े रहे, इसलिए वो आंतड़ियों की जो मूवमेंट होती है वो प्रेगनेंसी में स्लो हो जाती है क्योंकि हमारी बॉडी ज़्यादा से ज़्यादा जो न्यूट्रिएंट है हमारे खाने में से वो एब्जॉर्ब कर पाए। तो इसमें होता क्या है, जो हमारी एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी है न्यूट्रिएंट्स की वो बढ़ जाती है और जो मोटिलिटी है हमारी बॉडी की, जो मूवमेंट है आंतड़ियों की, वो डिक्रीज हो जाती है। तो अब मैं उन पांच Tips को आपके साथ डिस्कस करती हूँ जिनको अगर आप फॉलो करोगे तो आपकी जो constipation है वो छू मंतर करके दूर हो जाएगी। तो सबसे पहले जो टिप आती है वो आती है इनटेक ऑफ फाइबर। आपने अपनी डाइट के ऊपर बहुत ही ज़्यादा ध्यान देना है। अगर आप फाइबर फ्रूट, फाइबर फ्रूट्स या फाइबर वेजिटेबल्स नहीं इनटेक कर रहे हैं तो आपको constipation की प्रॉब्लम थ्रू आउट प्रेगनेंसी जो है वो रहने ही वाली है। डाइट के ऊपर ध्यान दें और जो फाइबर फ्रूट्स है वो बहुत ही ज़्यादा इंटेक करें। मैं आपको बता दूं कौन कौन से फ्रूट्स हैं, कौन कौन से ऐसे फूड्स हैं जिनको आप अपनी डाइट में अगर शामिल कर लोगे तो जिससे आपको constipation में काफ़ी राहत मिलेगी। तो उसमें आते हैं आप कुकुम्बर, जितने भी सैलड्स होते हैं, जो रॉ वेजिटेबल्स होते हैं वो बहुत ही ज़्यादा फाइबरस होते हैं। अगर वो आप कंज्यूम करोगे तो आपकी जो constipation है उसमें आपको बहुत ही ज़्यादा राहत मिलेगी। आप ग्रीन वेजिटेबल्स ले सकते हैं, बीन्स ले सकते हैं, पीस ले सकते हैं, कभी कभी आप वीट ब्रान ले सकते हैं, ओट्स ले सकते हैं। वीट और वीट ब्रान और ओट्स में भी बहुत ज़्यादा फाइबर होता है जो हमारी बॉडी का, जो पेट का हमारा जो मल है उसको बनाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करता है, जिसकी वजह से constipation की प्रॉब्लम नहीं आती है। नेक्स्ट पॉइंट मैं आपको बताती हूँ, कई बार क्या होता है कि कुछ कुछ लेडीज़ को जो constipation की प्रॉब्लम है बहुत ही ज़्यादा होती है, वो दो दो दिन तक जो है अपने आप को कॉन्स्टिपेटेड फील करते हैं। तो इस केस में आपको क्या करना है, आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना है, क्योंकि प्रेगनेंसी में जो विटामिन है और आयरन से आपको जो है वो एक्स्ट्रा दिए जाते हैं। तो आपने डॉक्टर से कंसल्ट करके उनसे पूछना है, क्योंकि कई बार क्या होता है हमारी बॉडी में जब हम आयरन ले रहे होते हैं तो उसकी वजह से भी हम कॉन्स्टिपेटेड हो जाते हैं। तो आपने अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना और बिना उनसे कंसल्ट कर अपने आयरन की जो विटामिन की डोज है उसको नहीं कम करनी है, क्योंकि जो आयरन और विटामिन है प्रेगनेंसी में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, क्योंकि आपका जो हीमोग्लोबिन का लेवल है वो डाउन नहीं जाना चाहिए। तो आपने अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना है, हीमोग्लोबिन का लेवल चेक कराना है।
अगर आपका हीमोग्लोबिन का लेवल ठीक है तो अपनी जो आप आयरन की या विटामिन की डोज है आप उसको कम कर सकते हो। तो जो थर्ड पॉइंट है, जो मैंने आपको जैसे पहले भी बताया कि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, that is intake of water. जो पानी है हमारी बॉडी में 70% ऑफ वाटर है। मैं अपनी हर वीडियो में आपको पानी के बारे में ज़रूर बताती हूँ कि आपको हमेशा अपना जो ड्रिंकिंग वाटर है उसके ऊपर ध्यान देना है। तो प्रेगनेंसी में तो पानी बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है क्योंकि जो हमारा बेबी होता है वो पानी से ही पूरा ढका हुआ होता है। तो अगर आप पानी जो है अच्छे से प्रेगनेंसी में आप थ्रू आउट द प्रेगनेंसी अच्छे से इनटेक कर रहे हो तो जो मोटिलिटी, जो मोबिलिटी है हमारी आंतड़ियों की, वो जो मूवमेंट है जो स्लो हो चुकी होती है, अगर आप पानी पी रहे हैं रेगुलरली और अच्छी क्वांटिटी में पानी को कंज्यूम कर रहे हो तो जो मोटिलिटी है, जो उसकी स्पीड है वो वैसे की वैसे रहेगी, वो कम नहीं होगी, क्योंकि पानी जो है आपके बॉडी में जाके उसकी स्पीड को क्या करेगा, वो इंक्रीज कर देगा और आपके जो constipation की प्रॉब्लम है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगी। कोशिश करिए, अगर जिन लेडीज को जैसे जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है बहुत ही ज्यादा नोजिया की प्रॉब्लम रहती है, अब जब फर्स्ट ट्राइमेस्टर के बाद अपने सेकंड थर्ड ट्राइमेस्टर में आ जाते हैं तो कोशिश करिए कि मॉर्निंग में उठते ही दो से तीन ग्लास जो है पानी अगर आप पी पाओ, हल्का सा कोसा गुनगुना पानी अगर आप पी पाओ तो वो भी आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा और जरूरी होगा। तो नेक्स्ट पॉइंट आता है, अगर ये जो प्रॉब्लम है आपने जो मैंने आपको तीन पॉइंट्स बताए ये करने से भी आपकी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व नहीं हो रही है तो उसके लिए आप अपनी constipation को जो है वो कंटिन्यू नहीं रखिए, क्योंकि अगर constipation जो है आपकी वो कंटिन्यू रहेगी तो वो बहुत ही ज़्यादा अपने साथ constipation अपने साथ बहुत ही ज़्यादा सीरियस प्रॉब्लम ला सकती है आपके लिए भी और आपके बेबी के लिए भी। तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट करिए, कुछ ऐसे मेडिसिन आती हैं, कुछ ऐसे पिल्स आते हैं और कुछ ऐसे ऑयल्स भी आते हैं जिनको आप अगर लेंगे तो आपकी constipation की जो प्रॉब्लम है वो दूर हो सकती है। पर एक चीज़ ध्यान रखिए, जो भी ये पिल्स होते हैं या ऑयल्स होते हैं इनसे कई बार क्या होता है लूज मोशन में भी हम लोग चले, जो लेडी होती है उसको लूज मोशन भी लग सकते हैं। और एक चीज़ का ध्यान रखना है, अगर हम लूज मोशन की तरफ चले गए, अगर हमारे को constipation से हम लूज मोशन, हम प्रेगनेंसी में अगर लूज मोशन हमें लग गए तो कई बार जो है वो मिसकैरेज का भी डर रहता है या प्रीटर्म लेबर का भी हम लोगों को डर रहता है। तो मैं आपको सबसे अच्छे जो टिप है वो ये देती हूँ कि अगर आपको constipation आपकी जो ऊपर के तीन मैंने आपको टिप्स बताई हैं उनको फॉलो करने से भी आपकी constipation अगर दूर नहीं हो रही है तो सबसे जो इसका बेस्ट और आयुर्वेदिक मैं आपको इलाज बताती हूँ कि आप एक ईसबगोल आता है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डाल दूंगी। तो आप रात को दो चम्मच गर्म पानी में, कोसा पानी हो जो पीने लायक हो, उसमें मिक्स करके आप रात को ले सकते हैं। अगर आप ऐसे इसको रेगुलरली लेंगे, आप अपने डॉक्टर से जरूर जरूर कंसल्ट करेगा, अदरवाइज वैसे तो इसके कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होते हैं, बट फिर भी इसको कंज्यूम करने पहले अपने डॉक्टर से ज़रूर पूछ लेना। अगर आप ये रात को लेंगे तो आपकी जो आप सुबह बिल्कुल ही इजीली जो है वो फ्रेश हो पाएंगे और आपके जो constipation की प्रॉब्लम है वो धीरे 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 दूर हो जाएगी। पहले आप इसे रेगुलर बेसिस पे लीजिएगा, फिर आप इसको ऑल्टरनेट डेज पे करेगा और फिर धीरे धीरे जो है वंस इन अ वीक आप करके इसको धीरे धीरे छोड़ सकते हो, जो आपकी constipation है जो वो बिल्कुल ही दूर हो जाएगी। और जो फिफ्थ पॉइंट है और जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आता है improve your lifestyle. Lifestyle अगर आपका बहुत ही ज़्यादा ख़राब है, आप एक्सरसाइज नहीं करते हैं और आपके खाने पीने की आदत जो है वो जंक फूड की तरफ बहुत ही ज़्यादा है, तो आपको प्रेगनेंसी में नहीं वैसे ही जो अपना लाइफस्टाइल है उसको सुधारना पड़ेगा। और प्रेगनेंसी में तो जो आपका लाइफस्टाइल है वो बिल्कुल ही ठीक होना चाहिए। तो थ्रू आउट द प्रेगनेंसी आपको क्या चीज़ ध्यान रखनी है, आपको वॉक करनी है, आपको जंक फूड से दूर रहना है और आपने through out the pregnancy exercise करते रहना है, वॉक करते रहना है। अगर आप थ्रू आउट द प्रेगनेंसी बहुत ही ज़्यादा एक्टिव रहेंगे तो वो आपके लिए और आपके बेबी के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा, आपके नॉर्मल डिलीवरी के जो चांसेस हैं वो भी बढ़ जाते हैं। लास्ट में मैं आपको एक चीज़ बोलने जा रही हूँ, अगर ये जो पांच टिप्स हैं, आप पानी भी अच्छे से इंटेक कर रहे हैं, आप एक्सरसाइज कर रहे हैं, आप वॉक कर रहे हैं, आप फाइब्रस फ्रूट्स भी ले रहे हैं और आपने ईसबगोल, अगर आप कॉन्स्टिपेट थे आपने ईसबगोल भी लेना स्टार्ट कर दिया और तब भी अगर आपकी constipation की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व नहीं हो रही है, तो हो सकता है कई बार प्रेगनेंसी में लेडीज़ को जो पाइल्स, फिशर्स, हिमोरॉइड डेवलप हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो हम बहुत ज़्यादा कॉन्स्टिपेट हो जाते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना है और इस चीज़ से डॉक्टर से कंसल्ट करना है कि आपको इसका सॉल्यूशन ढूंढना है कि आपको ऑपरेशन सर्जरी के लिए जाना है या मेडिसिन लेके ही आपकी जो ये प्रॉब्लम है वो सॉर्ट आउट हो जाएगी। तो होपफुली आपको वीडियो पसंद आई होगी। रिक्वेस्ट करती हूँ अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना ताकि ऐसे आने वाली वीडियोस आप तक जल्दी पहुंचते रहें। आज के लिए इतना ही, जल्दी आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay happy and stay healthy.